एक नंबर प्रश्न कराए, हिंदी साहित्य का सूर्य किससे कहा जाता है? तो हिंदी साहित्य का सूर्य सूरदास को कहा जाता है, यानी कि ए नंबर से आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। तो दूसरा नंबर प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो कि कह रहा है रौती गो खरेकनी में बछड़ा हित धाई यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से है? तो सूरदास के पद से है, यानी कि सी नंबर सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। तो तीन नंबर तो तीन नंबर प्रश्न करा है सत्संग में सत्संग में किनकी अभिरुचि थी? तो देखिए सत्संग में सूरदास की अभिरुचि थी, यानी कि बी नंबर सही आंसर हो जाएगा। तो आइए अगला प्रश्न को देखते हैं। तो चार नंबर प्रश्न करा है कृष्ण भक्ति शाखा के कवि है। तो देखिए कृष्ण भक्ति शाखा के कवि सूरदास है, यानी कि सी नंबर सही आंसर हो जाएगा। तो आइए अगला प्रश्न को देखते हैं। तो पांच नंबर प्रश्न करा है सूरदास की कौन सी रचना है? तो सूरदास की रचना सूरसागर है, यानी कि डी नंबर सही आंसर हो जाएगा। आपसे पूछेगा परीक्षा में कि सूरदास की कौन सी रचना है, तो सूरसागर मार दीजिएगा, यानी कि डी नंबर सही आंसर हो जाएगा।